हलो फैंस मैं हूं धर्मेंद और आप देख रहे हैं चैनल यूर एक्जाम गोली आप सभी का आपके अपनी चौल पर बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि बेहार पुलेस कॉंश्टेवल 2019-2020 के रिजल्ट आ हुए बहुत टाइम हो गया है जी कुई कमेंट करें से applies 75 में नहीं हुआ तो दोस्तों आखिरकार कौन-कौन से के जानने चाहता हूं जिनके इतने ज्यादा माक्स में सेलेक्शन नहीं हुआ दोस्तों आप लोगों कमेंट करना इस वीडियो में चली बढ़ते हैं और मैं दिखाता हूँ कौन-कौन केंड़ेट का सेलेक्शन असी, ब्यासी, आपके चौरासी या फिरियों कहें कि 75-76 इतने इतने माक्स में नहीं हुआ आखिरकार इसी कितने ही केंड़ेट हैं जिनके इतने ज़्यादा हाई माक्स आने पर भी सेलेक्शन नहीं हुआ उनके कहें अनुसार चली बढ़ते हैं आगे लेकिन दोस्तों आप लोगों से रिक्वेश है कि आप चैनल पर नहीं है तो प्लीज उसको सब्सक्राइब करें और साइड में वेल आइकन दिख रहा होगा उसको भी प्रेस कर लें घंटी के निसान ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपको टाइम से मिल जाए और हाँ जी दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो प्लीज उसको आधिक से अधिक लाइक करें और सेयर करना ना भूले जी हा इरिटी आप लोग्का जो रिजयल्टक दोबारा से आ रहा है तो दोस्तों आपको कट-offs पता चले कि आपके मार्त कितने आए थे आपके पास यह विडियंस रहे कि मेरे मार्त से तने है मेरे सेलेक्शन क्यू नहीं हुआ जियां-दोस्तों आप रख सकें अपनी बात कि मेर यहां से लगाएं कहीं और से लगाएं बट लगाएं यदि आप लगाना चाहते हैं तो जाहिए वीडियो के डिस्क्रेप्शन बॉक्स में वहाँ पर लिंक होगी किलिक करिए रेइस्टेशन कराई आपकी लगा दी जाएगी ओकी चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं आप ल लगाऊ या डालू तो दोस्तों आपको बता दें आप लोग एंसी कमेंट करें तो मेरे को लग रहा है कि जरूर कुछ ना कुछ घापला हुआ है इतने मार्क्स हैं आपनों के और सेलेक्शन नहीं हुआ एटी टू मार्क्स और वह भी आपका कप सेलेक्शन नहीं हुआ यहां मेरिट हाई गई होगी बट आभी आपके इस टाइम पर सेलेक्शन नहीं हो रहा है तो यहां पर मेरे को बहुत ज़्यादा डाउट जा रहा है जिहां दोस्तों इसलिए आप आप आटी एक बोलें तो वीडियो के डेस्क्रिप्शन में लिंक है आप जाईएगा और अब दोस्तों आप नेश्ट कमेंट देखिए यहां पर हमको कमेंट करते हैं कौन क्रिष्णा कॉमार सिंघानिया जी क्या बोलते हैं सर बहुत बेकार रिजल दिया है असी परसेंट सॉल्व किये पर हुआ नहीं तो दोस्तों इनका भी कहना है कि करिवन एटी परसेंट के स समतिंग इनका सही था लेकिन इनका भी यहां पर सेलेक्शन नहीं हुआ अब यहां पर प्रिकाश जी बोलते हैं असी सी पचासी वाले मेरे साथ आजा है मैं उनको चैलेंज करता हूं कि मेरे से ज़्यादा माक्स लाकर बताएं दोस्तों कमेंट को कुश्मत पूचिए कोई साथ में हो गया जी हां दोस्तों मेरे पास अइसे कमेंट्स भी आये हैं कि चौंस साथ नंबर है तो अप्राइं आपको हैं लेकिन दोस्तों आपनों को ध्यान रखना है यादि आपके भी 80 के समतिंग मार्क्स आ रहा है और आपका भी स्लेक्शन नहीं हुँ रहा है आपने लगा दी है या फिर आपको अभी पता है आपने से मिला के देखा था तो दोस्तों आप लीज कमेंट जरूर करें कि सर मेरे मार्क्स भी ज़ादा हैं और मेरा स्लेक्शन नहीं हुआ आप दोस्तों एक और कमेंट आए कि सर मेरा 12 जन्वरी को एक्जाम था हाजी पॉर में मेरा 80 सही था आप दोस्तों 80 आपका मन से सही था आप लोग RTI लगाईए तब ही आपको पत्त चलेगा क्योंकि 80 से वाले बहुत जादा कमेंट हैं हम BC2 से हूँ नहीं हुआ है RTI लगने के लिए बता हैं तो दोस्तों RTI लगाने के लिए मैंने बता दिया है आप वीडियो के डेस्क्रेप्शन में जाएए वहाँ पर RTI की लिंक है आप बिलकुल लगाईए और अपने मार्क्स चेक कीजिए जरूरी है आपके पास एक एविडेंस होना चाहिए बताने के लिए मेरे इतने मार्क्स आए हैं और मेरा सेलक्शन नहीं हुआ अब यह आपकी बात कोई नहीं सुन गया दिया आपको आइट है के रिप्लाइ आ रहा है तो बाकाई आपके पास प्रूफ हो जाएगा आप आंगे एक्शन लेने के लिए तैयार है रेडी हैं इसी प्रिकार से यहाँ पर एक और बात निकल के आती हैं यहाँ पर जिंपल इसे ब्लॉंग करते हैं इनका नहीं हुआ अब इनका कहना गल थे कि मेरा हो गया है चौशट में आपके प्रिकार से आप देख सकते हैं पर फिर से वही कमेंट 79 कि सम्थिंग इनका था आमित गुपतर जी का क्या कुमार हैं इनका भी नहीं हुआ 79 में नहीं हुआ जिहां दोस्तों उन्होंने सब मिलाया ऐसे कमेंट बहुत जाद हैं 79, 80, 82 ऐसा क्यों हुआ मिरे को समझ में नहीं आ रहा है आखिर का कैसा गोल माल कर दिया दोस्तों डिमांड उठनी चाहिए कि आप लों का कट आप जारी किया जाए और कट आप जब जार है बोग कर सकते हैं हालाकि बहुत से लोग आंगे आ भी रहे हैं और बहुत से प्रूफ आपके सामने निकल के आ रहे हैं कि आखिर कार कैसा क्या गोल माल हुआ है अब दोस्तों आप फिर से देख सकते हैं यहां पर अरबेस क्या नाम है इन्होंने बोला 86 नमर था फिर भी बात है दोस्तों ऐसा तो हैंने कि आपका 90-906 का टॉप गया हो इतना हाई का टॉप नहीं जा सकता गया होगा तो मैं समझता हूँ कि 80 के समझेंग लेकिन 80 के समझेंग के बालों का नहीं हो रहा है तो पर बहुत बड़ा गोल माल रहस समझ में आ रहा है दोस्तों यहाँ पर फिर से आप कमेंट देखिए यहाँ पर राम जी रॉक बोलते हैं मेरा 72 चले इनका ठीक है नहीं हो सकता बट यहाँ पर भाई जी ओनलाइन क्लासेज बोलते हैं 78 राहित होने के बाद भी इनका सेलेक्शन नहीं हुआ तो दोस्तों 78 बहुत जादा हो रहा है फिर इनका सेलेक्शन नहीं हुआ है यहाँ पर इनका देखिए 86 था और OBC से मेरा रिजल्ट है हुआ है क्या वो लाये इनोंने चले ठीक है यह दी हुआ है तो अच्छी बात है बट यहां पर नहीं हुआ है ऐसे कैंडिट बहुत ज़्यादा है जिनका 86 पे भी नहीं हुआ डेफरेंज आप यहांपे फिर से देख सकते हैं यहांपर ACause cheapest क्या नाम है इनका अबी मन्यूजी है इनका भी 81 मी नहीं हुँआ यहांपर संजाई जी इनका 82 में हुआ दोस्तो बड़ा दोख होता है जब आप इतनी दिन राष्ट से मेहनत करते हैं खुनपसीन एक करते हैं और पढ़ाई करते हैं और आपके इतने हाई माक्स लाने पर भी स्लेक्शन नहीं हो पाता कुछ ही कारणों से तो दोस्तों यहां पर यादी आपका कट आफ हाई जाता तो हां मान जाते बट यहां पर कट आप भी आपको पता नहीं है और आपके माक्स भी एक्जेट आप आपनी आटियाई जरूर लगाई यह ताकि आपको बिल्कुल fix marks पता चल सकें कि आखिरकार आपके marks आए हैं तो सच में कितने आए यह तो आप अभी अपने अनुसार ही बोल रहे हैं क्योंकि दोस्तों ऐसे बहुत से कमेंट है 82, 86, 82, 86 ऐसा कैसे हो सकता है कि आप लोगे 86, 86 marks से selection नहीं हुआ प्लीज आटियाई जरूर लगाई यह ताकि आपको प्रॉपर marks पता चलें और यदि आपका 82 के उपर नहीं हो रहा है तो दोस्तों बहुत बड़ा घमासान हुआ यहां पर है न यहां पर फिर से देखिए दोस आप भी ऐसे कैंडेट की गिंती में आ रहा हैं तो दोस्तों प्लीज कमेंट जरूर करें कि सर मेरा 80 की उपर नहीं हुआ ताकि हमारे पास एक लिष्ट निकल के आ सके सामने की देखिए कैंडेट है जिनका 80, 82 के marks आने के बाद भी selection नहीं हुआ अब इनका कारण बताईए आपके आखिरकार क्यों नहीं हुआ 80, 82 marks आने पर या तो आप cut-off जारी करिए जिससे कि इनको पता चले कि आपका cut-off इतना high गया है या फिर इनको इनका कारण बताईए कि आखिरकार क्यों नहीं हुआ सेलेक्शन, 82 marks लाने के बाद दूद तो दोस्तो कमेंट जरू करें यदि आपका 76, 78, 80, 82 के यहां पर around घुम रहा है cut-off मतलब की marks अब चले मैं आपको बताता हूं किन केंडेट ने कमेंट किया है कि मेरा 64 और 62 में हो गया मैंने poll create किया था आप जराब वो देखिए दोस्तो आपके किसका आपकी फेमेल का cut-off ही यहां पर कमेंट किया गया है क्या 188 बोर्ट डले हैं जिसमें से 13% ऐसे फेमेल से यहां के डिगरी की जिनका 33 से 40 के बीच हो गया है 13% जब आप निकालेंगे तो आपके समझ से निकल के आईगी भेलू करीबन 24 लड़कियां ऐसी है क्या है बताएं इसी प्रकार से दोस्तों आप यहां पर स्टी का cut-off देख सकते हैं मेल का यहां पर 188 बोर्ट पढ़ें आप अपनी आख से देख लीजेगा यूर एक्जाम गोली के कमनीटी टैप पर आपके आपको यहां पर पता चल जाएगा कि 50-55 में ऐसे 8% लोग है कि उनका सेलेक्शन हो गया है किस से कैडिकरी से एस्टी से देखिए दोस्तों 8% जावा आप निकालेंगे तो करीवन यहां पर 15 लोग निकल के आज आएंगे जिनका सेलेक्शन 50-55 की बीच हुआ है इसी प्रकार से दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं से कैडिकरी की का कट यहां निकल के आएगी कि 166 में जिनका सेलेक्शन 35-50 के बीच हो गया है दोस्तों एक जूट बोलेगा दो बोलेंगे तीन बोलेंगे चार बोलेंगे पांच बोलेंगे बट डारेक्ट 16 जूट बोलने तो इंपॉसिबल है और चुकि मेरे सब्सक्राइबर यह से भी नहीं जूटा बोलत यहां पर डालें जीहां दोस्तों इतना फेर बड़ल नहीं हो सकता हो कि एक ही 2% रहते हैं जो बिलकुल आशा माजेक रहते हैं जोकी बिलकुल माजा कने आते हैं बाकि यहां पर नाइंटी नैन पर्सेंट बहुत आवेर फुल जनता होती है को और दोस्तों आप 11 परसेंट निकालेंगे तो आपके समख्ष यहां पर 16 फिर से निकल के आईगी कि 16 लोग ऐसे हैं जिनका 60-65 की भी सिलेक्शन हो गया आप यह हमने देखा था कि किसी का इंडिट का 82 में नहीं हुआ यहां दोस्तो आपका सच में नहीं हो रहा है तो आप बिलकुल आगे के लिए कुछ भी कर सकते हैं आप को करें आंदोलन बहाग लें बड़ दोस्तों आपको बता दें इतने माक्स में आपका सेलेक्षन हो जाएगा आपके एटी टू एटी है आप आटी है जरू लगाई चली दिखते हैं नेस्ट अब दोस्तों बीसी से यहां पर छे परसेंट है च्यासाट बोट पड़ी है सम्तिंग तीन लोग ऐसे हैं जिनका सेलेक्शन पचास से पच्पर में हो गया इसी प्रिकार से फैंस यहां पर आंगे वार में बोट कम पड़े हैं तो उसको हम आमान नेगोसित करते हैं लेकिन जहां पर जादा बोट से इनको तो मानना पड़ेगा जैसे कि अभी हां पर एक स्विंग क्या बान है एक सो और साथ है च्यासाट है ऐसे और आप लोग इस पूर्ण को सेयर करें अधिक स्याधिक वीडियो को सेयर करें ताकि हर को क्यों इनफॉर्मिशन मिल सके और वो भी यहां पर बोट कर सकें जिहां फैंस ताकि अच्छे से अच्छी इनफॉर्मिशन हमारे समक्स निकल के आए एक्षन को लिया जा रहा है आंगे कर रहा है सब को तो दोस्तों प्लीज बहुत आए जाएंगी तो उनके वह होंसले बिलकोल ध्वस्त हो जाएंगे जिहां दोस्तों आप वह समझ रहे कोई कुछ नहीं कर सकता तो दोस्तों एदी आटिया जाएंगी एक के बाद एक जब हाजारों की शंख्या में पहुंचेंगी ना तो दोस्तों फिर उनको एक्षन ले सब्सक्राइब कर दोस्तों जो आपका संग त्यार हो रहा है उसमें हेल्प करें सपोर्ट करें ताकि आप लोगों को निया मिले जल्द से जल्द ओके फैंस लेते हैं आप से बिदा टेक्या लव यौल जय हिंद जय भारत और आप चाहें तो आनलाइन आफ लाइन आटिया दोनों प्रकार से कर सकते हैं आप वीडियो की डेस्केप्शन में या पर आप यहां पर कॉर्णर में जाएंगे तो आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी ओके टेक्या